दोस्तों RRB एनटीपीसी स्नातक और गैर स्नातक स्तरीय का जो सीबीटी वन एग्जाम हुआ था पिछला बार, ये पेपर है इकतीस एक दो हज़ार इक्कीस का, जो कि दोस्तों daily PYQ previous year question daily upload किया जाता है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं, जिससे कि आपको पता चलेगा कि किस प्रकार का क्वेश्चन पूछा गया है और आपका तैयारी कितना है। तो डेली दोस्तों पीवाईक्यू देखने के लिए सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पेपर है दोस्तों इकतीस एक दो हज़ार इक्कीस का। पहला क्वेश्चन है कि दो सम संख्याओं का महत्तम समापवर्तक कम से कम क्या होनी चाहिए, यानी दोस्तों सम संख्या का पूछा गया है और कम से कम, तो दोस्तों सम संख्या में छोटी न्यूनतम संख्या कौन सी होती है, दो। ऑप्शन नंबर इसका करेक्ट हो जाएगा सी। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू है, दोनों देशों के बीच द्विपक्षीय सुरक्षा और असमान नाभिकीय सहयोग को मजबूत करने हेतु संयुक्त राज्य अमेरिका ने भारत में कितने नाभिकीय संयंत्र स्थापित करने पर सहमति जताई है? तो दोस्तों संयुक्त राज्य अमेरिका और भारत ने ऑप्शन नंबर डी छह नाभिकीय शक्ति संयंत्र स्थापित करने के लिए सहमति जताई है। चलिए ए बी सी जो कि क्वेश्चन नंबर थर्ड है, पाँच अनुपात तीन अनुपात आठ के अनुपात में ए बी सी के बीच राशि का बंटवारा किया जाना है। यदि ए और सी के हिस्सों में अंतर इतना है तो कुल राशि कितनी होगी? तो दोस्तों दिया गया है पाँच अनुपात दो अनुपात आठ, यानी ए अनुपात बी अनुपात सी, जो कि ये इस अनुपात में बांटा गया है। लेकिन ए और सी का अंतर कितना है दोस्तों, सात हज़ार सात सौ चालीस। लेकिन यहाँ कितना का अंतर है दोस्तों, तीन अनुपात में है तो एक्स लगा देंगे, थ्री एक्स। थ्री एक्स कितना का अंतर हो जाएगा दोस्तों, सात हज़ार सात सौ चालीस। तो एक्स का मान निकाल लीजिएगा, कटाइएगा, कितना आ जाएगा पच्चीस सौ अस्सी। इसमें बोला गया है कुल राशि कितनी होगी, तो दोस्तों ए का मान निकाल लीजिए, ए से पाँच में गुना कर दीजिए, बी का दो में दो से गुना कर दीजिए और सी का आठ से गुना कर दीजिए, ये निकल जाएगा। उसके बाद टोटल जोड़ दीजिएगा, ऑप्शन नंबर इसका सी करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर है कि एक संख्या के 48% और 38% के मध्य का अंतर तीन सौ चौवन, तो संख्या का अंठावन प्रतिशत क्या होगा? देखो किसी संख्या के, यानी संख्या x है, x के 48 प्रतिशत, अड़तालीस बटा हंड्रेड हो गया, और फिर 38 के, यानी संख्या का 38, यानी x का 38, या ये अंतर पूछा गया, सॉरी ये अंतर है माइनस है, तो दोस्तों x का अड़तीस प्रतिशत, अड़तीस प्रतिशत कितना अंतर है दोस्तों, तीन सौ चौवन। तो x का मान निकाल लीजिए, जो x का मान आएगा उसका अंठावन परसेंट निकाल लीजिए, इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव है कि निम्नलिखित में से किस संगठन ने अंतरिक्ष के क्षेत्र में शोध विकास गतिविधियों का व्यावसायिक उपयोग करने के लिए 6 मार्च 2019 को न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड को निगाम निगमित किया है? तो इसका दोस्तों करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इसरो। क्या है दोस्तों? ISRO, Indian Space Research Organisation. इसका फुल फॉर्म होता है Indian Space Research Organisation, ISRO का। चलिए अगला क्वेश्चन है, दिया गया दोस्तों कि उस भिन्न का चयन कीजिए जिसमें एक बटा दो में जोड़ने पर प्राप्त मान दो के बराबर होता है। उस भिन्न का चयन कीजिए एक बटा दो में जोड़ने पर, ये दोस्तों एक बटा दो है, उस वो भिन्न कौन सा है? प्लस एक्स बटा वाई, ये भिन्न है, उसमें जोड़ने पर कितना प्राप्त होता है? दो। तो एक्स बटा वाई का आप लोग मान निकाल लीजिए दो, ये एक बटा दो इधर आ जाएगा माइनस में, तो आप लोग हल कीजिए, इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तीन बटा दो। चलिए अगला क्वेश्चन है कि दो संख्याओं का योग छाछठ है, उनके महत्तम समापवर्तक और लघुत्तम समापवर्तक तीन और तीन सौ पंद्रह है, संख्याओं के व्युत्क्रम का योग ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों दो संख्याओं का योग दिया गया है और उसका एलसीएम और एचसीएफ दिया गया है, तो संख्या के व्युत्क्रम का योग ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों जो कि संख्या, अगर मान लीजिए कि संख्या x प्लस वाई है, इसका व्युत्क्रम ज्ञात करना तो एक्स बटा वाई प्लस एक्स बटा एक्स बटा एक्स प्लस एक्स बटा वन बटा वाई प्लस वन बटा एक्स, तो इसको हल कीजिएगा तो एक्स प्लस वाई बटा एक्स वाई हो जाएगा। तो दोस्तों पहला संख्या इंटू दूसरा संख्या बराबर क्या होता है? एलसीएम इंटू एचसीएफ होता है। तो एलसीएम कितना है? ए, ए, दोस्तों एचसीएफ कितना है? तीन, और एलसीएम कितना है? तीन सौ पंद्रह। ये पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या, तो यहाँ दोस्तों पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या हो गया और दोनों का योग दे दिया गया है, तो दोनों का योग छाछठ हो गया। पहली संख्या दूसरी संख्या का कितना है? थ्री इंटू तीन सौ पंद्रह। हल कीजिए, करेक्ट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी, बाईस बाटा तीन सौ पंद्रह। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट। यदि x प्लस वाई का अर्थ है एक्स वाई का भाई है, x इंटू वाई का अर्थ है एक्स वाई का पिता है, x डिवाइड एक्स वाई का अर्थ है एक्स वाई की माता है, तो किसका अर्थ आर एस का पुत्र है? तो दोस्तों आर एस का पुत्र है आपको बताना है, तो इसका correct answer option number D आएगा, क्या ना सॉरी ऑप्शन नंबर बी आएगा, जो कि आर एस का पुत्र है। चलिए रीजनिंग से दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने भारत में कंपनी के व्यापारिक अधिकारी को समाप्त कर दिया और इसे चाय के अलावा सभी ब्रिटिश अधीनस्थ कारोबारों के लिए खोल दिया? इसका करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी आएगा, अठारह सौ तैंतीस का चार्ट, अठारह सौ तेरह का चार्टर अधिनियम। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दोस्तों टेन है। दिया गया है कि एक बर्तन के लिए, देखिए एक बर्तन से लिए गए दूध के नमूने में चार प्रतिशत पानी है। पानी की मात्रा को घटाकर दो प्रतिशत करने के लिए बर्तन से लिए गए आठ लीटर मिश्रण में दूध, शुद्ध दूध की मात्रा कितनी मिलाई जानी चाहिए?
ऑप्शन नंबर सी आठ लीटर। आप लोग देख लीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित व्यंजक का मान क्या है? देखो cos three x plus cos x बटा sine three x minus sine x, इसका मान क्या है दोस्तों? Correct answer option number B आएगा, कॉट एक्स। आप लोग देख लीजिए किस प्रकार बनाया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान में केंद्र एवं राज्य दोनों में संसदीय लोकतंत्र के रूप में शासन की खाली स्थान संरचना का प्रावधान किया गया है। क्या किया गया है दोस्तों? इसका ऑप्शन देख लेते हैं। इसका correct answer option number B संघीय। चलिए अगला क्वेश्चन है कि मानव शरीर के कौन से दो मुख्य अंगों में काफ़ी मात्रा में चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है? तो मानव शरीर के कौन से दो मुख्य अंग है जिसमें काफ़ी मात्रा में चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है? ऑप्शन नंबर डी हृदय और मस्तिष्क। चलिए अगला क्वेश्चन है कि उस चित्र में इस लड़के की ओर इशारा करते हुए अनिल ने कहा उसके पिता की बहन मेरे पिता के पिता की इकलौती पुत्री है, तो लड़के के पिता का अनिल से क्या संबंध है? ऑप्शन नंबर बी पिता का भाई। चलिए अगला क्वेश्चन है, तो दोस्तों दिया गया है कि वहीदा ने 10% कर सहित यानी टैक्स है 3300 में एक एयर कूलर खरीदा। कार कर लगाने से पहले एयर कूलर का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों देखिए कितना में खरीदा है, 3300 में, 10% कर यानी टैक्स लगता है, कितना हो गया 110 हो गया। आ, क्रय मूल्य पूछ रहा है तो 100 से गुना कर देंगे। करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी आएगा 3000। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 16 है कि 1 और 100 के मध्य कितनी संख्या है 6 और 8 दोनों से पूर्णतः विभाज्य हो जाएगी। तो दोस्तों 1 से लेकर 100 तक के मध्य कितनी संख्या है 6 और 8 से पूर्णतः, यानी 6 और 8 का एलसीएम निकाल लेंगे, जो कि एलसीएम आ जाएगा 24। कितना आ जाएगा दोस्तों 24। तो 1 से 100 तक कितनी संख्या है जो 24 से पूर्णतः विभाज्य हो जाएगी? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर कितना है ऑप्शन नंबर डी, जो कि 4 संख्या है जो कि 1 से 100 के बीच में, जो कि 24 से विभाज्य हो जाएगी। चलिए 6 और 8 से, तो निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में यह प्रदान किया गया है कि राष्ट्रपति के आदेश द्वारा एक अंतर्राज्यीय परिषद का गठन किया जा सकता है? Correct answer option number A अनुच्छेद दो सौ तिरसठ। चलिए अगला क्वेश्चन दोस्तों क्वेश्चन नंबर 18 है, यदि किसी आयत की लंबाई और परिमाण तीन अनुपात बीस के अनुपात में तो उसकी लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या होगा? दोस्तों जबकि उसका आयत का लंबाई दिया गया है 3 और चौड़ाई कितना दिया गया है ए, ना सॉरी परिमाप कितना दिया गया है 20 दिया गया है, तो आपको लंबाई और चौड़ाई का अनुपात ज्ञात करना है।
तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए आएगा। चौड़ाई निकाल लीजिए, परिमाप बराबर क्या होता है, आयत का परिमाप बराबर तो टू कोष्ठ में ब्रैकेट में दोस्तों लंबाई प्लस चौड़ाई होता है, जबकि आपको लंबाई दिया गया है, परिमाप दिया गया है, चौड़ाई निकाल लीजिए। Correct answer option number A आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 19 है कि निम्नलिखित में से किसे अक्टूबर 2020 में भारतीय रिजर्व बैंक का डिप्टी गवर्नर नियुक्त किया गया? Option number B Rajeshwar Rao को। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 20 है कि उस भारतीय कार्यकारी अधिकारी का नाम बताइए जिसे सुप्रसिद्धि, सुप्रतिष्ठित यूएसआईबीसी ग्लोबल की लीडरशिप अवार्ड 2020 के लिए चुना गया है। ऑप्शन देखते हैं तो दिया गया है दोस्तों ऑप्शन, ऑप्शन नंबर इसका D correct answer N Chandrasekaran को। चलिए अगला क्वेश्चन है कि दिए गए आकृति में त्रिभुजों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों त्रिभुज ज्ञात करना है कि इसमें कितना त्रिभुज है। तो देखिए ये जो है ना, ये एक और ये दो, दोनों को जोड़ दे कितना हो गया त्रिभुज, ये तीन और ये कितना हो जाएगा तीन, तीन तीन प्लस छः हो गया। उसके बाद दोस्तों ये एक कितना हो गया सात, तो टोटल कितना त्रिभुज है सात। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने खाली स्थान की अवधि के दौरान पाँच जीएसएलवी के उड़ानों युक्त जीएसएलवी चरण चार कार्यक्रमों को जारी रखने की मंजूरी दे दी है। कब दी है दोस्तों? इसका करेक्ट आंसर देख लेते हैं, जो कि ऑप्शन नंबर इसका बी है, जो कि 2021 से 2024 तक। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 23 है कि निम्नलिखित में से किस शहर ने 2019 में आयोजित चार दिवसीय India international cherry blossom festival की मेजबानी की है? ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है शिलोंग। चलिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसे स्टार्च के रूप में संग्रहित किया जाता है जिसे पौधों की आवश्यकता के अनुसार आंतरिक ऊर्जा संग्रह के रूप में उपयोग किया जाता है? ऑप्शन नंबर बी इसका करेक्ट आंसर है कार्बोहाइड्रेट। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 25 है, ए अनुपात बी बराबर एक अनुपात तीन है, बी अनुपात सी बराबर पाँच अनुपात चार, सी अनुपात डी बराबर दो अनुपात तीन, ए बी सी और डी का मान ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों जो कि देखिए ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी दिया गया है, ए अनुपात बी बराबर कितना है एक अनुपात तीन, उसके बाद बी अनुपात सी कितना दिया गया है, पाँच अनुपात चार। सी अनुपात डी कितना दिया गया दोस्तों, दो अनुपात तीन। देखिए इसके सामने खाली है ना, जो इसके सामने है वही लिख देंगे, यहाँ तीन लिख देंगे, फिर यहाँ तीन, उसके बाद इसके सामने ये खाली है तो यहाँ चार लिख देंगे, और इसके सामने ये लिख देंगे, उसके बाद ये इसके सामने और ये इसके सामने। तो टोटल को हल करेंगे दोस्तों, ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी अनुपात निकल जाएगा। तो इसका correct answer option number C आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स है, निम्नलिखित में से किस प्रणाली को निजी नेटवर्क पर या निजी नेटवर्क से अनाधिकृत अधिगमन को रोकने के लिए डिजाइन किया गया है? Option number C firewall. चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है कि पादप ऊतकों के संबंध में इनमें से कौन सा कथन गलत है? इसका correct answer option number D, जो कि जाइलम में संग्रहित दोनों दिशाओं में स्थानांतरित हो सकती है, ये चीज़ गलत है दोस्तों। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है कि दिए गए पैटर्न का ध्यानपूर्वक अध्ययन करें और उस संख्या का चयन करें जो इसमें प्रश्न चिन्ह के स्तर प्रतिस्थापित सकती है। दोस्तों प्रश्न चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा, आप लोगों को कमेंट बॉक्स में आंसर बताना ट्वेंटी एट का, जो कि रीजनिंग से है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प अरवि अरविंद सुब्रमण्यम समिति से संबंधित है? तो इसका correct answer option number D, GST. चलो अगला क्वेश्चन दोस्तों, क्वेश्चन नंबर थर्टी है कि इनमें से किस बल्लेबाज ने आईपीएल में सबसे तेज पाँच हज़ार रन बनाने का कीर्तिमान बनाया है? Option number B David Warner ने। चलिए अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, दिया गया दोस्तों कि एक मछली घर एक घना के आकार में है जिसके बाह्य माप अस्सी सेंटीमीटर, तीस सेंटीमीटर, चालीस सेंटीमीटर है। इसके आधार बगल के फलकों और पिछले फलक का रंगीन कागज चढ़ाया जाता है। तो इसके लिए आवश्यक कागज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी आएगा, आठ हज़ार सेंटीमीटर स्क्वायर। आप लोग देख लीजिए किस प्रकार बनाया गया है। चलिए अगला क्वेश्चन है रीजनिंग से, एक निश्चित कूट भाषा में इतना को जेबरा को इस प्रकार लिखा गया है तो हिंट्स को किस प्रकार लिखा जाएगा? Correct answer option number B आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है, जो कि दोस्तों आपको दिया गया है कथन और निष्कर्ष। देखिए सभी डी ई है, कुछ ई एफ है, निष्कर्ष में सभी डी एफ है, कुछ एफ डी है, कुछ एफ ई है। तो आपको बताना है कौन सा इसका निष्कर्ष फॉलो कर रहा है। दोस्तों ऑप्शन नंबर बी निष्कर्ष जो कि तीन अनुसरण करता है दोस्तों, कुछ एफ ई है, इसका करेक्ट आंसर है। आप लोग देख लीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है, स्तनधारियों के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं? तो दोस्तों स्तनधारियों के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं? चार।
जो कि स्तनधारी, जो कि मादा स्तनधारी अपने बच्चे को दूध पिलाती है। स्तनधारी के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं? चार प्रकोष्ठ होते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, दिया गया है कि पी पच्चीस सेंट पच्चीस सेकंड में बीस दो सौ पचास मीटर दौड़ सकता है और क्यू उतनी ही दूरी तीस सेकंड में दौड़ सकता है। ये दोनों को एक ही समय पर दौड़ना शुरू करते हैं तो फोर पॉइंट फाइव सेकंड के बाद पी क्यू से कितना आगे होगा? ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर 7.5 मीटर। आप लोग देख लीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 36 है कि एक तार से बने छप्पन मीटर त्रिज्या वाले एक वृत्त को काट कर काटा जाता है, यदि फिर से इस वर्ग के रूप में मोड़ा जाता है तो इस वर्ग के विकर्ण का माप ज्ञात कीजिए। इसका करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए बी आएगा, अट्ठासी रूट टू। तो वर्ग का विकर्ण बराबर क्या होता है? भुजा रूट टू। वर्ग का विकर्ण बराबर क्या होता है दोस्तों? भुजा रूट टू होता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन है, यूनेस्को ने खाली स्थान को 2020 के लिए विश्व की वास्तुशिल्प राजधानी के रूप में नामित किया है। किसको दोस्तों? Option number C Rio de Janeiro को। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है कि निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार के चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग को W H O World Health Organization तथा द्वारा तंबाकू नियंत्रण के क्षेत्र में उनकी उपलब्धियों के लिए वर्ष 2019 में नामित किया गया है? Option number C Rajasthan. चलिए अगला क्वेश्चन है कि 40 मीटर लंबी, 80 सेंटीमीटर चौड़ी और 6 मीटर ऊंची दीवार वाले दीवार बनाने के लिए प्रयुक्त 25 सेंटीमीटर लंबी, 5 सेंटीमीटर चौड़ी, 20 सेंटीमीटर ऊंची ईंटों की संख्या कितनी होगी? तो दोस्तों 39 का आप लोगों को कमेंट बॉक्स में आंसर बताना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, दिया गया है दोस्तों दो संख्याओं का महत्तम इतना, महत्तम और एलसीएम जो कि एचसीएफ और एलसीएम दिया गया है, यदि संख्या 25 और 40 के बीच में है तो संख्या का योग ज्ञात कीजिए। तो दोस्तों जो कि पूछा गया है कि जो कि एचसीएफ कितना है 5 और एलसीएम कितना है 210। तो दोस्तों एलसीएम बराबर होता है ये पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या इंटू एचसीएफ होता है। क्या होता है? एच सी एफ होता है। तो एच सी एफ दोस्तों कितना दिया गया है 5, एल सी एम कितना है 10, यानी 210 L C M H two H C F होता है और ये संख्या है उसमें एच सी एफ जरूर रहता है। दोस्तों L C M into H C F, ये एल सी एम कितना है 210, एच सी एफ कितना है 5, ये पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या यानी पाँच ए इंटू पाँच बी, जो कि संख्या में दोस्तों एच सी एफ रहता है। तो ए और बी का मान निकाल लेंगे, उसके बाद उसको हल करेंगे, correct answer option number B आ जाएगा पैंसठ। चलिए आप लोग देख लीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 41 है भूतल पर स्थित किसी बिंदु वाई से एक लैंप पोस्ट के लिए शीर्ष का उन्नयन कोण 45 डिग्री है। यदि लैंप पोस्ट के बाद बिंदु से वाई की दूरी 80 मीटर है तो लैंप पोस्ट की ऊंचाई कितनी है? ये देख लीजिए दोस्तों किस प्रकार बनाया गया है। Correct answer option number C आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 42 है कि लकड़ी के विभिन्न मुखौटे का उपयोग करके किया जाने वाला लोकप्रिय नृत्य गंभीरा इनमें से किस राज्य से संबंधित है? दोस्तों गंभीरा जो है ना किस राज्य से? पश्चिम बंगाल से। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 43 है। ए ने दोपहर एक बजे से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से यात्रा की प्रारंभ की। बी ने एक बज के चालीस बजे चालीस मिनट बजे उसी स्थान से 50 किलोमीटर प्रति घंटा से उसी दिशा में चलना आरंभ किया, तो बी को ए तक पहुंचने में कितना मिनट लगेगा? Correct answer option number D आएगा, 160 मिनट। आप लोग देख लीजिए। चलिए अगला अगला क्वेश्चन दोस्तों 44 जो कि दिया गया है 2014 के में राष्ट्रपति की जयंती पर इनमें से किस अभियान का शुभारंभ किया गया है? तो दोस्तों शुभारंभ किस, जो कि किस अभियान का शुभारंभ किया गया था? ऑप्शन नंबर बी स्वच्छ भारत, जो कि 2 अक्टूबर 2014 से, जो कि राष्ट्रपिता राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जो कि स्वच्छ भारत अभियान 2 अक्टूबर 2014 से स्टार्ट हुआ। चलिए अगला क्वेश्चन है कि चार भाइयों एम एन ओ और पी में से एम और एन क्रिकेट और फुटबॉल खेलते हैं, एन और ओ क्रिकेट और हॉकी खेलते हैं, ओ और पी हॉकी और बास्केट खेलते हैं, पी और एम फुटबॉल और बास्केट खेलते हैं। तो इनमें से कौन फुटबॉल, बास्केट और हॉकी खेलता है? ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 46 है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस वर्ष में पहली बार 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया? ऑप्शन नंबर डी 1930 में। दोस्तों भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किस वर्ष पहली बार जो कि छब्बीस छब्बीस जनवरी को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया? तो तीस, उन्नीस सौ तीस में। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 47 है। Tan theta plus cos theta बराबर सिक्स है, तो tan square theta plus cot square theta का मान निकालिए। तो दोनों तरफ वर्ग कर दीजिए तो tan square theta plus cot square theta का मान निकल जाएगा। ऑप्शन नंबर ए दोस्तों tan theta plus cot theta square बराबर सिक्स का स्क्वायर ए प्लस बी का होल स्क्वायर पर हल करिए, इसका correct answer option number A आ जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है जो कि कथन और निष्कर्ष दिया गया है, देखते हैं। दिया गया है कि सभी नेता भ्रष्ट है, कुछ महिलाएं नेता हैं। निष्कर्ष में कुछ महिलाएं भ्रष्ट है, वे सभी भ्रष्ट महिलाएं हैं।
तो कौन सा दोस्तों अनुसरण कर? ऑप्शन नंबर ए, जो कि केवल निष्कर्ष वन जो है ना अनुसरण करता है, कुछ महिलाएं भ्रष्ट है, जो कि आप लोग देख लीजिए किस प्रकार इसका डायग्राम बनाया गया है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49 है कि आयरे कोटे के नेतृत्व में ब्रिटिश सेना ने कब पोर्टो नोवा में हैदर, हैदर अली को हराया और मद्रास में बचाया था, मद्रास को बताया, बचाया था। इसका करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी है, जुलाई 1781। चलिए अगला क्वेश्चन है कि संविधान के इनमें से किस अनुच्छेद में केंद्रीय बजट को वार्षिक वित्तीय वितरण के रूप में संदर्भित किया था? ऑप्शन है दोस्तों, आप लोग देख लीजिए, इसका correct answer option number C आएगा 112। तो दोस्तों ये 50 क्वेश्चन कंप्लीट होता है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।